हेलो मित्रों, Harmonic Patterns का पार्ट टू लेके आए हैं। जैसे मैंने शुरू में पहले पार्ट में बताया था कि हम सीरीज़ शुरू करा है हमने, और सीरीज़ का पार्ट टू है। आप देख सकते हैं one stop solution for all harmonic pattern part two है, ठीक है। इसका ये ये जो शुरुआत करी थी मैंने, ठीक है, गार्टल से शुरू करी थी, आज जो है उसका पार्ट टू है Bat pattern. इसे Bat pattern क्यों बोलते हैं, ठीक है, कैसे कैसे यूज़ करते हैं, कितना कितने परसेंट एक्यूरेसी, कितने परसेंट इसकी एक्यूरेसी अच्छी है, इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। देखते हैं यहाँ पे, पहले तो मैं कुछ ओवरव्यू देने की कोशिश करता हूँ। जैसे यहाँ पे दिख रहा होगा X A B C D पाँच पॉइंट, जैसे कि गार्टल में था पाँच पॉइंट थे, इसमें भी X A B C D. इसे बैट क्यों बोलते हैं? बैट इसलिए बोलते हैं इसको क्योंकि इसे लुक लाइक अ बैट होता है, ठीक है। चमगादड़, चमगादड़ हमने सुना होगा, लुक लाइक अ चमगादड़ है ये। यहाँ पहला पंख मान सकते हैं चमगादड़ का, और ये दूसरा मान सकते हैं, ठीक है, और यहाँ उसका फेस हो गया, एक मिनट, ठीक है। इसलिए चमगादड़ बोलते हैं इसको कि ये Bat pattern जो है लुक लाइक अ बैट में ही होता है थोड़ा सा ये। और ये जो है ना, ये एक एक्यूरेसी ज़्यादा देता है ये सारे, ये जितना Harmonic Pattern है ये एक्यूरेसी अच्छी देते हैं। इसमें आपको स्टॉप लॉस अच्छा दिखता है, पता लगता है कहाँ से स्टॉप लॉस लेना है, टारगेट कितना है, वो सब एकदम एक्यूरेट होता है इनका। इसमें ऊपर नीचे कुछ नहीं होता, एकदम एक्यूरेट होता है उनका। अगर पता लग गया कि ये यहाँ बन गया, ये बेस बन गया है इसका, तो फिर आपको पता लग गया है कि यहाँ बेस बन गया है तो मार्केट अब जो है अपवर्ड में है। अगर यहाँ बेस बन गया है तो मार्केट डाउन ट्रेड में, ये सब इसमें एकदम एक्यूरेट एक्यूरेट पता लगता है, ठीक है। इसमें ये नहीं है कि ऊपर नीचे ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं जाएगा आएगा। और दूसरे इसमें सबसे अच्छी है कि इसकी स्टॉप लॉस क्लियर होते हैं इनमें, ठीक है। बाकी आप सब सोचते हो कि बीस पॉइंट का ले लो, इंटर निफ्टी में कर रहे हो तो बीस पॉइंट का ले लो, या आप ऐसे कोई स्टॉक में ला के देख लिया तो आप सोचोगे चलो कोई बात नहीं, दो सौ का शेयर है तो पच्चीस का ले लो या तीस का ले लो, स्टॉप लॉस ले लो। एक और चीज़ है कि बिग ट्रेडर, बिग ट्रेडर यही यूज़ करते हैं। बिग ट्रेडर जो हैं क्या करते हैं, ये इन्हीं पैटर्न का यूज़ करते हैं। जब आपको वो चार्ट देखोगे आप उनके कभी, वो ज़्यादातर इन्हीं आठ में से, Harmonic Pattern के आठ में से यूज़ करते हैं, ठीक। ये बहुत यूज़फुल होते हैं, हेल्पफुल होते हैं for trading, trading purpose. Beginners नहीं कर पाते हैं, इसीलिए मैं लेके आया हूँ कि बिगिनर्स को समझा पाऊँ और वो आसानी से यूज़ कर पाएँ, कैसे यूज़ करते हैं इसको, ठीक है। आगे बात करते हैं, शुरुआत करते हैं। तो पहले वाली में मैंने जब शुरुआत करी थी तो मैंने बताया था इसके बारे में, गार्टल से शुरू करी थी, ठीक है। ये जो है दोनों डन हो चुके हैं हमारे, गार्टल बेरिश और बुलिश दोनों डन हो चुके हैं। आज हम बैट पे बात करेंगे, बैट का बात करेंगे, पूरा प्रॉपर समझाऊंगा बैट के बारे में, कैसे लेना है, कब एग्जिट करनी है, कब एंट्री होनी है, कब स्टॉप लॉस है, तीनों चीज़ों के बारे में बताऊंगा अच्छे से, ताकि आप इसे चार्ट में लगा पाएँ और प्रॉफिट बना पाएँ, ठीक है। कहाँ लगाना है, कैसे लगाना है, सबके बारे में बात करेंगे, ठीक है।
तो यहाँ, यहाँ से पहले दिख रहा होगा what is the bat pattern, ठीक है। सबसे ऊपर ये दिख रहा है आपको लाइन, मेन हेडिंग है। तो इस हेडिंग में क्या, इस हेडिंग में क्या है, क्या है Bat pattern, तो बताया था उसके बारे में। पैटर्न जो हार्मोनिक का एक ग्रुप है, हार्मोनिक का ही पार्ट, पार्ट है ये पैटर्न भी, ठीक है। और स्कॉट कार्नी ने इसको शुरुआत करी थी। यहाँ मैं है लाइन ले लेता हूँ, ठीक है। स्कॉट कार्नी ने डिस्कवर किया था ये पैटर्न कब, 2001, ठीक, 2001 मतलब आज से 20 साल पहले ये किया था। उसके बारे में बोला गया है, सबसे इम्पॉर्टेंट लाइन ये है, आउट ऑफ ऑल, ठीक है, the patterns present in the harmonic group, bat pattern has the highest accuracy. ये जो लाइन है बहुत इंपॉर्टेंट है, हाईएस्ट एक्यूरेसी है इसकी, ठीक है। ऐसे मान लीजिए मैं कहूँ गार्टली की नब्बे परसेंट है तो इसकी हंड्रेड परसेंट के आसपास ही मान लीजिए, मतलब ninety nine point <clears throat> sorry ninety nine percent nine point nine की मान लीजिए इसकी एक्यूरेसी है। This pattern can be extremely profitable when trade correctly. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे एक्सट्रीमली प्रॉफिटेबल है, कब, ट्रेड एक्यूरेटली। ये एक्यूरेटली ट्रेड करोगे तो सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल भी यही है, ठीक है। एक्सट्रीमली प्रॉफिट देगा आपको ये। आगे क्या लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ आगे, it works very well on the all time frame, works सब में अच्छे से काम करता है, but try not to trade in in smaller time frame. किसमें काम नहीं करना है, स्मॉलर टाइम फ्रेम में इसका यूज़ नहीं करना है। काम सब में करता है पर स्मॉलर टाइम फ्रेम में नहीं करना है। उसका लिखा है बिकॉज, ठीक है, क्या लिखा है, बिकॉज, क्योंकि जो प्राइस होता है टाइम फ्रेम में वो क्या होता है, मूव जो होता है जल्दी जल्दी होता है। स्मॉलर टाइम फ्रेम में जो पॉसिबिलिटीज़ होती हैं मूव की वो जल्दी जल्दी होती है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है price this time frame tend to reverse quickly. Reverse जो है जल्दी जल्दी होता है, ठीक है, बहुत जल्दी बदल जाता है, बदलता रहता है, एकदम से ऊपर गया एकदम से नीचे आ गया, तो ये जो है थोड़ा सा आपको डरा देगा, तो छोटे में यूज़ नहीं करना है। आगे बताऊंगा कौन से टाइम फ्रेम इसके लिए बेस्ट है। उसके बाद लिखा हुआ है the bat pattern comes in both bullish and bearish variation and and it make up five swing point X A B C D. कौन से फाइव पॉइंट हैं, ये फाइव पॉइंट हैं इसके, ठीक है, स्विंग पॉइंट हैं पांचों, और बुलिश और बेरिश दोनों में ही ये आता है, ठीक है, वेरिएशन दोनों में आते हैं इसके, सिंगल ये खाली बुलिश या बेरिश नहीं है, ये दोनों में आता है। और लिखा हुआ इससे आगे लिखा हुआ है in a down trend the the appearance of bullish bat pattern. अगर डाउन ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड से लिया है मतलब लोअर पॉइंट से पॉइंट लिया है तो ये अप ट्रेंड में दिखाएगा, ठीक है। और इन एन अप ट्रेंड अगर appearance of bearish bat trend मतलब कि सेम वाइसा वर्सा लोअर पॉइंट पे लिया है तो अप ट्रेंड जाएगा, और मैक्सिमम हायर पॉइंट पे लिया है तो क्या दिखाएगा, डाउन साइड दिखाएगा, ठीक है। तो आगे देख लेते हैं इसके बारे में। अब क्या है Bat pattern रूल्स क्या हैं इसकी, रूल्स बहुत ज़रूरी होता है जानना कि रूल्स क्या हैं इसको यूज़ करने के। तो यहाँ पे लिखा हुआ Harmonic Pattern में कि पैटर्न के जो फोर लेग्स हैं, ठीक है, फोर लेग्स रिवर्सल लेग, तो ये और स्पेसिफाई क्या है, फेबिनाको रेशियो में है। यहाँ पे आपको ना एक चीज़ बता दूँ पहले से ही मैं कि यहाँ मैं आपको फेबिनाको दिखाऊंगा, पर ये एक्चुअल में यूज़ जो होता है ना, ये आप चाहोगे अगर आप जो भी ट्रेड ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म यूज़ करते हो उसमें आपको दिख जाएगा। वहाँ पे ये ज़्यादातर ए बी सी डी के नाम से पैटर्न लिखा होता है, या फिर X A B C D भी लिख सकते हैं, ऐसे नाम से लिखते हैं वो पैटर्न, ठीक है। एक्चुअल नाम नहीं देखते रखते हैं, या हार्मोनिक, किसी किसी में हार्मोनिक इसमें रखा हुआ है इन्होंने नाम, तो वहाँ मिल जाएगा। वहाँ पे इनके पॉइंट्स कुछ और होते हैं, ठीक है। तो दोनों बताऊँगा मैं आपको, यहाँ मैं फेबिनाको बताऊँगा ताकि आप इसे ईजिली यूज़ कर पाओ, आपको वो A B C D use ही ना करना पड़े, आप फेबिनाको से ही सीधा यूज़ कर लो ट्रेंड लगा के अपनी, तो ठीक है। तो क्या है प्रॉपर यूज़ करने के लिए, फुलफिल करने के क्राइटेरिया क्या है, बिलो ये क्राइटेरिया लिखा हुआ है यहाँ पे। तो पहला लिखा हुआ है एक्स से ए, ठीक है, एक्स से ए जाने का। मैं आपको इसमें इसके अगले वाले उसमें मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ पहले आपको, ये बना हुआ है दोनों, ठीक है, दोनों बने भी हुए हैं, और यहाँ पे बता भी भी रहूँगा, दिखाता भी रहूँगा वहाँ पे भी मैं। एक्स से ए जाने के लिए it and its bullish form, bullish form के लिए दिखा रहे हैं, बता रहे हैं। यहाँ से देख सकते हो एक्स, मैंने पहले बोला था अगर लोअर पे ले रहे हैं हम तो क्या होगा, फिर ये अप ट्रेंड में होगा, ठीक है ना। लोअर पे लिया है तो क्या है, ये अप ट्रेंड में होगा। ये यहाँ ये बताएगा अप ट्रेंड। आपको ये नहीं देखना कि ये ए ए हो गया, ये मिल गया, बी सी डी, ये नहीं, ये तो आपको फ्रेम बनाना है आपको इतना। उसके बाद ये फ्रेम जब बन क्लियर हो जाएगा तब आपको ये जो है डी के बाद जो ये फ्रेम दिख रहा है आपको ये वाला, ये बताएगा कि मार्केट का डायरेक्शन क्या है। ये तो जो आप एक्स लिया है ये तो आपने बेस बनाया है, इसका एक्स बेस बनाता है, बेस पॉइंट, ये रैंडम होता है, ठीक है ना, रैंडम होता है ये, ये आप कहीं भी लगा सकते हो, ये रैंडम होते हैं। ये एक पॉइंट लेना होता है, लोएस्ट पॉइंट लेना होता है, ताकि आप जो पैटर्न है Harmonic Pattern है वहाँ से शुरुआत की जाए, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिया हुआ एक्स, वहाँ पे ऊपर लिया हुआ है। जैसे मैंने पहले बोला हायर पे लोगे तो डाउन डाउनवर्ड जाएगा मार्केट, और लोअर पे लोगे तो अपवर्ड जाएगा मार्केट, ठीक है। यहाँ पे क्या लिया, एक्स ऊपर लिया है तो नीचे के लिए, यहाँ यहाँ ऊपर लिया है, नीचे लिया है तो ऊपर के लिए, ठीक है। उसके बाद अब मैं लाइन पढ़ता हूँ बुलिश फॉर्म में, first X A move Of the bat pattern could be any random upward move on the price chart. जो मैंने पहले ही बोला यहाँ पे random up upward move on the price chart, ये लाइन जो है एक इंपॉर्टेंट है कि रैंडम होगी ये वाली, बस रैंडम। यहाँ अपवर्ड अपवर्ड और डाउनवर्ड दोनों आप लिख सकते हो, ठीक है, अपवर्ड डाउनवर्ड दोनों लिख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे वैसा वैसा चल रहा है, दो एक के बारे में बताते जाएंगे तो बात दोनों के बारे में हो रही है, ठीक है। ये जो पॉइंट है एक्स, एक्स यहाँ दोनों क्या है, रैंडम पॉइंट है। एक्स से ए क्या है, रैंडम पॉइंट है। एक्स से ए क्या है, एकदम रैंडम पॉइंट है। ये पॉइंट जो है आपको कैसे लेना है, बस आपको देखना है कि लोअर, आपने एक पॉइंट माना, ये लोअर पॉइंट है मेरा, यहाँ से मैं ए लूँगा, ठीक है, और फिर आपने बोला कि यहाँ से ए लेने के बाद उसके बाद आप बी लोगे। इसमें भी यही है कि आपने सोचा कि हाईएस्ट पॉइंट है, यहाँ से मैं बी लूँगा, ए एक्स लूँगा, यहाँ तक ए होगा, ठीक है, उसका ए पॉइंट होगा। आगे मैं बताऊँगा कि भी चार्ट में भी, ठीक है, रैंडम पॉइंट हो गया। फिर ए से बी के लिए, यहाँ से ए से बी के लिए क्या है वो बता देता हूँ। अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे, कहाँ से, इस पॉइंट से हम इस पॉइंट की तरफ जाएंगे बी की तरफ। अब इसका इंपॉर्टेंट है कि ये कैसा होना चाहिए, तो ये जो ये पॉइंट है ना 38.2 और 50, 38 और 50, ये पॉइंट फेवी नाको के हैं, ये फेवी के हैं, ठीक है ना। ये पॉइंट जो हैं किसके हैं, फेवी के हैं, ठीक है, फेवी पॉइंट है सारी ये। ये जितने पॉइंट दिख रहे हैं 38, 50, 161, 88, ये सब फेवी के पॉइंट है, ठीक है। मैंने इसमें लिख दिया, आपको याद रखना कि ये फेवी के हैं। 38, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला उसने, for a bat bat pattern get validate the A B leg minimum retracement. Minimum retracement क्या है, शुड बी, क्या होना चाहिए, शुड बी इतनी होनी चाहिए, कम से कम 38 से तो रिट्रेसमेंट लेनी ही लेनी है। जो आपने यहाँ से यहाँ तक गए, ये कितना 38 हो या फिर 50 हो, ठीक है, जैसे आगे बोलेगा वो लेग, ठीक है, शुड बी और ऑफ ए और एक्स और ए लेग और मैक्सिमम 50, मतलब कि क्या है 38 से 50। मिनिमम क्या रखनी है आपको 38.2 और मैक्सिमम 50। मतलब अगर आप बनाने जा रहे हो उसको तो एक्स ए इन दोनों का कितना होना चाहिए, बी ए और बी 38% से लेकर 50 के इन बिटवीन, मान मैं कहूँ इन बिटवीन भी रख सकते हो आप, ठीक है। तुम एक मैं एक पॉइंट बताता हूँ, जनरल पॉइंट बताता हूँ। मान लो कि एक्स से ए का पॉइंट था 10, दस था, तो अब ये कितने होने चाहिए, ये जो ये पॉइंट है मतलब ये ऊपर कितना होना चाहिए उससे, ये तकरीबन होना चाहिए, मैं बोलूँ तो seven to five to seven बोलूँगा मैं, ठीक है, फाइव टू सिक्स सही रहेगा, ठीक है, फाइव या सिक्स के बीच में, टेन में जो है फाइव या सिक्स के इन बिटवीन होना चाहिए, five six point five zero. अगर मैं एक्चुअल लेके जाऊँ तो इन दोनों के इन बिटवीन होना चाहिए ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट। अगर प्राइस इन दोनों में दस का पॉइंट का अंतर था तो ये जो पॉइंट में आएगा इन दोनों के पॉइंट में अंतर आएगा। अगर ये दस पे है तो ये तकरीबन पाँच पे या फिर छः के पास होना चाहिए, ठीक है, ये वाला पॉइंट, ठीक है। अगर मैं इसको एक मान रहा है तो ये एक है, ये दस है, तो ये पाँच छः के बीच में होना चाहिए। <coughs> सॉरी, उसके बाद आगे जाते हैं। यहाँ पे हो गया मैक्सिमम इतना होती कौन से लेवल, मैंने वही फिर बोला, ये जो आपको फैबी के जो ये हमेशा याद रखना है लेवल कौन सा है, फैबी नाको के लेवल है, ठीक है। उसे सजेस्ट किया है स्कॉट कार्नी ने suggest that the retracement at fifty Fibo level increase accuracy of signal of generate, मतलब जो इंक्रीज करती है, अगर पचास की तरफ जा रहा है ये लेवल तो जो सिग्नल एक्यूरेसी है वो और अच्छी जनरेट हो जाती है, ठीक है, और अच्छी, मतलब अगर मैं कहूँ कि आपने जो पॉइंट पॉइंट जो है पच पाँच पे, मतलब दस का आधा पचास पे लिया, पाँच पे लिया, तो ये और अच्छा सिग्नल देगा ये कंफर्मेशन का, ठीक है। अब यहाँ चलते हैं हम बी से सी की तरफ। ये मैंने बात करी बुलिश में, ठीक है, इतना जो फ्रेमवर्क मैंने बात की है, ये जो यहाँ तक बात करी है, ये बुलिश में बात करी है। अब मैं थोड़ा पहले बेरिश में बात कर दूँ ताकि आगे जाने से पहले आपको थोड़ा और समझ आ जाए। आप जैसे मैंने ये कहा, आपने इसको भी कहीं ना कहीं पॉइंट लिया ही होगा, अब क्योंकि ये तो ऊपर से गिरता हुआ आएगा नीचे, तो आपने मानो मान लिया, मैंने कहा इसको भी, इसका भी सेम दस पे रखा आपने, इसको इसका दस पे रखा, ठीक है। अब वो गिरते हुए आ गया है एक पे, एक पे आ गया गिरते हुए। अब सेम ये भी है। अब पॉइंट किसका देखना है हमें, अब पॉइंट क्या देखना है हमें, इसका पॉइंट और इसका, इन दोनों में कितना अंतर होना चाहिए, सेम यही अंतर यहाँ पे आना चाहिए, या तो पाँच पे हो या फिर वो छः पे हो, ठीक है। इससे ज़्यादा अंतर नहीं होना चाहिए, पाँच या छः पे ही हो तो ज़्यादा अच्छा है, और पाँच पे है तो और वेल एंड गुड है, जैसे कि उन्होंने बोला है। बोला क्या बोला उन्होंने, स्कॉट कार्नी ने क्या बोला, सजेस्ट किया था the retracement fifty level increase accuracy of the signal generate, वो और अच्छी इंक्रीज इंक्रीज कर दी थी लेवल की अच्छे से, ठीक है। अगर फिर पाँच पे है मतलब पचास के आसपास अगर लिया है आपने, वैसे हम बता फेबिना को पता है ना कि फेबिना को ऐसे दिखता है, ऐसी लाइंस में होता है वो, ठीक है, वहाँ में नंबर लिखे होते हैं, ठीक है। मान लो ये पचास लिखा है तो थर्टी एट पॉइंट टू, तो अगर मान लो आपने कोई यहाँ से लिया यहाँ से लिया आपने एक्स और वो गया, कहाँ तक गया वो, मान लो गया वो ऊपर तक गया। अगर वो रिट्रेसमेंट यहाँ से कर गया वेल एंड गुड, मान लो भी यहाँ तक आ गया तो कोई बात नहीं, यहाँ तक भी आ सकता है वो। यहाँ से अगर वो, मैं दो लाइन से लेता हूँ, यहाँ अगर ब्लू वाले के एंड के पॉइंट से वो रिवर्स हो गया ऊपर की तरफ तो अच्छी बात है, ठीक है, ऊपर चला गया अच्छी बात है। नहीं तो वो अगर वो येलो लाइन से रिवर्स होता है तो भी कोई टेंशन नहीं है, बात सेम ही है, बस थोड़ा सा 50 वाले से थोड़ा सा और एक्यूरेसी बढ़ जाती है और कुछ नहीं, बस, ठीक है। ब्लू वाले से किया उसने, ब्लू वाले पॉइंट से किया तो थोड़ी एक्यूरेसी एक्स्ट्रा अच्छी हो जाएगी, ठीक है। और अगर मार्केट येलो वाले पॉइंट से, मैं कहूँ येलो वाले पॉइंट से एक्यूरेसी लेता है तो वो क्या होगा, उसमें कोई वैसा नहीं है, पर थोड़ी एक्यूरेसी थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है। मतलब ये है कि प्रॉफिट जो है थोड़ा कम हो सकता है, 50 वाले में पॉइंट थोड़ा ज़्यादा, प्रॉफिट थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। और इन दोनों के बीच में आ गया कहीं इन बिटवीन है तो वो भी ठीक है, इन बिटवीन में आपको पॉइंट मिल रहा है तो भी ठीक है, ख़राब नहीं है। तो आगे चलते हैं, हमने कहाँ तक ले लिया, हमने ले लिया बी तक, ठीक है। अब बी से हम जाएंगे सी पे, ठीक है, दोनों के सी पे आएंगे हम, बी से सी की तरफ जाने को तैयार है अब हम। तो उसके, उसको भी देख लेते हैं एक बारी। बी सी, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ B C, the B C move can retrace up to, वही मिनिमम यही है उसका level, and A B of A B, और मैक्सिमम क्या है ये, आपको फिर ये दो लेवल याद रखने हैं, 38.2 और मैक्सिमम क्या बनाया है उन्होंने 88.2 रिट्रेसमेंट, ठीक है ना। रिट्रेसमेंट, रिट्रेस कहाँ से करेगा, तो वो रिट्रेस इतने, इतने लेवल से करेगा, या 38 पे रिट्रेसमेंट रिट्रेस हो मिनिमम वहाँ तक चला जाए और मैक्सिमम कहाँ तक चला जाए 88 पे, ये रिट्रेसमेंट है उसके। यहाँ आपको दिख रहे होंगे पॉइंट सारे, ये पॉइंट दिख रहे होंगे आपको दोनों 38 और 50, ठीक है। यहाँ थोड़ा प्रिंट मिस्टेक हो सकता है, ठीक है, यहाँ पे 38 पॉइंट सेम लिख दिया है, पर यहाँ पे वो क्या एक वाला दूसरा वाला क्या है 88 है, ठीक है, यहाँ पे 88 है वो पॉइंट सिक्स, ठीक है, दोनों साइड थोड़ा सा प्रिंट जो है मिस्टेक होगा। आगे देख लेते हैं, जैसे बोला इतना होना चाहिए। अब जब आप ये इसको बनाओगे, ये इतना, जैसे मान लो मैं ये वाला जब बनाता, ये जो बनाता, तो जब भी इसके ऑलमोस्ट थोड़ा सा नीचे हो सकता है, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा नीचे नहीं करना है आपको, हल्का सा नीचे हो सकता है, पर बहुत ज़्यादा नहीं होना दिखना चाहिए कि बहुत ज़्यादा दिख रहा है ये, ठीक है। जैसे आपको यहाँ पे दिखा, ये मैंने बहुत ऊपर ले गया हूँ, पर वो क्या होगा, हल्का सा यहीं से ही रिट्रेस हो जाएगा डाउनवर्ड के लिए, ठीक है। ये आपको जो इतना ऊपर दिखा है वो इतना ऊपर नहीं दिखेगा, वो यहीं हल्का सा और रिट्रेस होगा नीचे से और फिर वो डाउनवर्ड चला जाएगा।
ये पॉइंट सी लेके आएगा, सी लेके आएगा कौन, ये जो होगा पॉइंट जो है आपका, जब यहाँ पे ये जो है ये पॉइंट सी होगा आपका, ये पॉइंट सी है आपका, ठीक है। वो कहीं वो चाहे यहाँ से बन जाए सी, यहाँ से बन जाए सी, चाहे बने यहाँ से सी, पॉइंट सी यहाँ बन गया है। सी कहाँ और पॉइंट लेने क्या है, 38.2 लेना है और 88.6 लेना है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है। ये दो पॉइंट लेना, मैक्सिमम 88.6 होना चाहिए और मिनिमम 38.2 होना चाहिए। आप इस इसको लगा रहे हो फेविनाको पे तो 38.2 लेवल पे या फिर 88 पॉइंट, मैक्सिमम 88.6 लेवल पे, दोनों में सेम है। जैसे ही वो नीचे यहाँ से अब आपने ये फ्रेम पूरा किया, इतना फ्रेम आपका पूरा हो गया है, ठीक है। अब वो ये वाला जो है बी जो है सी को नीचे लेके जाएगा, ठीक है, सी जो है नीचे लेके आएगा। तो इन दोनों का और इस, इसका, इससे इसका, इन दोनों में अंतर कितना होना चाहिए, 38.2 और 88.6, इन साथ से इससे ज़्यादा अंतर नहीं होना चाहिए। इन, इन दो के बीच में, तो इन दोनों के बीच में चलेगा, या फिर अगर 88.6 है और eighty point eight, thirty eight point two है तो वेल एंड गुड है। अब नेक्स्ट आता है हमारा, वो है सी डी, मतलब लास्ट पॉइंट जो प्रॉपर बेस बना के बताएगा आपको कि ये बेस बन गया है आपका। तो यहाँ पे सी डी क्या लिखा हुआ है, C D is the last move, ठीक है, C D is the last move that confirm the bat pattern. क्या करेगी सी डी जो है लास्ट मूव है, कंफर्म करती bat pattern. This move should be at, should be at 88.6, ठीक है। क्या है, फेवी, fabric retracement of X A. अब एक्स ए देखना है यहाँ पे, क्या देखना है, एक्स और ए देखना है यहाँ पे, यहाँ पे एक्स ए देखना है, यहाँ पे आपको बी सी नहीं देखना है, ठीक है, बी सी नहीं देखना है, सी डी बनाते वक्त बी सी नहीं देखना है, आपको एक्स ए देखना है। और क्या बोला है, it should be one point one six point eight और two point six eight Fibonacci extension of A B of the A B level. मतलब आपके दो बत-, आपको दो लेवल दे दिए गए, इसमें दो लेवल दिए गए हैं, एक तो एक्स ए लेग दिखा दी, बता दी गई, एक्स ए लेग, लेग से ले सकते हैं या फिर ए बी लेग से ले सकते हैं। यहाँ थोड़ा ट्रिकी हो गया है, थोड़ा सा मैं चार्ट में दिखा दूंगा आपको, वहाँ पे अच्छे से समझ आएगा। क्या दो हो गए यहाँ पे, एक्स ए देखना है आपको, साथ में देखना है ए और बी, सी डी कंसीडर नहीं करना है इसमें। इस वाले फोर्थ पॉइंट में आपको बी सी कंसीडर नहीं करना है, बी सी को तो देखना भी नहीं है कि B C will not consider, consider नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। When you make C D B C will not considerable है, ठीक है, वो बी सी का आपको नहीं देखना, आपको देखने क्या है एक्स ए, ठीक है, और बी ए बी, ये दो ही लेग देखनी है, सी बी सी नहीं देखना है।
तो यहाँ बता देता हूँ कैसे, यहाँ पे सिर्फ इतना याद रखना है, बी सी कंसीडर नहीं करना है, you we can not consider B C when you make C D, ठीक है ना। You can only consider A B और एक्स ए, ठीक है। जब सी डी बनेगा तो बी सी कंसीडर नहीं करना है, बस को याद, याद कर लो लाइन को। सी डी जब सी डी बनेगा तो बी सी कंसीडर नहीं होगा, सिर्फ एक्स ए और ए बी होगा। तो कैसे होगा, जैसे यहाँ पे दिख रहा होगा, जब ए से एक्स गया, एक्स से ए गया, और तो जो सी डी है वो कितना होना चाहिए इन दोनों के, इन दोनों का, इन दोनों का, इसका और इसका six eighty eight point six, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर मान लो ये एक पे है तो ये एक के थोड़ा और ऊपर होगा, तकरीबन मैं कहूँगा वन पॉइंट, मैं यहाँ लिख देता हूँ तकरीबन वन पॉइंट फोर, ठीक है, हद से ज़्यादा फोर या फिर फाइव मान लीजिएगा, इससे ज़्यादा इसके आसपास के पॉइंट होगा। ये, ये होता है सपोर्ट, ये बना आपका सपोर्ट। अब मैं एक्चुअली बता देता हूँ, ये आपका बनता है मार्केट में सपोर्ट, क्योंकि ये आपने क्या लिया है, मार्केट अप ट्रेंड में लिया, तो ये बन गया सपोर्ट, और मार्केट क्या जाएगा अप ट्रेंड में, जैसा आपको दिख रहा होगा कि मार्केट जो है अप ट्रेंड में है, यहाँ से दिख रहा है आपको लाइन जो है ये अप ट्रेंड की है। और बी ए बी का क्या पॉइंट बताया गया, one six one point eight and two six one point eight, इन दोनों, ये दोनों होने चाहिए फेबिना को एक्सटेंशन, वो भी एक्सटेंशन वहाँ पे दिख जाता है, एक्सटेंशन देखोगे आप तो वहाँ दिखता है वहाँ पॉइंट, तो क्या होना चाहिए, यही इतने पॉइंट होने चाहिए इन दोनों के बीच के, इससे ज़्यादा पॉइंट नहीं होना चाहिए वो। अगर जनरली आप इस वाले पॉइंट को सही से ले लोगे ना आप, तो आपको ये दो पॉइंट जो हैं ज़्यादा कंसीडर करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, वो अपना आप एक्यूरेट आ जाएंगे। आप अगर आप एक्स ए का पॉइंट सही से ले लोगे तो आपको बी ए बी का पॉइंट ज़्यादा कंसीडर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो मिल जाएगा आपको, नॉर्मली वो दिख जाएगा कि हाँ एक परफेक्ट हो गया है। वैसे ही बेरिश में है, बेरिश में ज़्यादा टेंशन वो नहीं है कि अलग है, सेम पॉइंट है, ठीक है। जैसे यहाँ पे 88.6 है, वहाँ भी eighty point eighty eight point six था, यहाँ भी eighty eighty eight point six है, और one hundred sixty one point eight, two hundred sixty one point eight extension level है फेवी के, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ये पॉइंट है एक्सटेंशन के। I hope आपको इतना रूल जो है समझ आ गए होंगे। ये चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना इस रूल का, और मैंने लाइन लगा रखी है वहाँ मोटी मोटी जो आपको देखनी है, ठीक है। मैं एक एक्स्ट्रा लाइन लगा देता हूँ, जैसे ये, ये देखनी है आपको लेवल, ठीक है। और याद रखना एक्स से ए जो है रैंडम है, ये जो है रैंडम है। बाकी आपको ए बी, बी सी और सी डी बनाने हैं, और सी डी बनाते वक्त आपको बी सी कंसीडर नहीं करना है, सिर्फ आपको एक्स ए और ए और बी यही कंसीडर करने हैं, ठीक है।
तो आगे चलते हैं और इसमें नोट दिख रहा होगा आपको एक, ठीक है, इसमें नोट क्या बोला हुआ है, for bearish bat pattern point X should be significant high, एक सिग्निफिकेंट हाइट पे होना चाहिए, ठीक है, फॉर बुलिश पैटर्न, और ऐसे ही बुलिश पैटर्न के लिए सिग्निफिकेंट पे होना चाहिए, ठीक है, उसमें कोई वो नहीं है, पॉइंट जो है लोअर पे और, और हाई पे एक सिग्निफिकेंट हाई और लो होने चाहिए वो, ये नहीं आप बीच में से कोई नहीं ले लोगे, बीच में से नहीं लेना है, सही सही सा पॉइंट जो हाँ पॉइंट है मैक्सिमम है मार्केट विक वहाँ तक गई और वहाँ से मार्केट ने डाउन ट्रेंड दिखाया, ठीक है, उसके ऊपर कोई और विक है प्रीवियस में पास में ही तो वो लेनी पड़ेगी आपको। ये नहीं कि आप, मैं थोड़ा सा और कम बताऊँ यहाँ पे, मान लीजिए कि चार्ट बना, यहाँ बन रही थी कैंडल बन रही थी, विक बन रही थी, एक तो ये विक बन गई, ठीक है, ये मान लो यही हाई थी, ये हाई की विक हो गई, तो आपने इसको ले लिया, वेल एंड गुड है। अब मैं कहूँ कि मार्केट में और भी कैंडल बनी हुई थी, यहाँ भी कैंडल बनी हुई थी, ठीक है, साथ में यहाँ एक कैंडल बन गई थी, फिर एक कैंडल बड़ी सी कैंडल बन गई। तो अब आपने कहा मार्केट ये डाउन ट्रेंड में आ गया पूरा, फिर यहाँ से, ठीक है, यहाँ से क्या हुआ मार्केट पूरा डाउन ट्रेंड में चलता चला गया, फिर मार्केट दोबारा से अप ट्रेंड में गया, फिर वो यहाँ पे उसने क्या करा, यहाँ पे फिर एक बना दी। अब आप जो है आप सोचोगे कि मुझे बनानी है कि बेरिश पैटर्न बनाना है, ठीक है, बेरिश में तो आपका हाई लेना है ना, तो आपने ये पॉइंट नहीं चुनी, ये वाला पॉइंट नहीं चुना जाएगा, ये वाला पॉइंट चुना जाएगा, मैक्सिमम वाला पॉइंट चुना जाएगा, ये वाला, ये वाला पॉइंट नहीं चुना जाएगा, ठीक है, ये वाला पॉइंट चुना जाएगा। वैसे ही बेरिश में अगर मान लो आपको बुलिश वाला चुनना है तो ये वाला पॉइंट जो यहाँ पे कैंडल बनी, मान लो बनी, यहाँ एक पहली कैंडल बनी बे बुलिश की यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ जो थी ख़त्म हुई थी एक बेरिश कैंडल, कुछ ऐसे करके ख़त्म हुई थी बेरिश कैंडल। तो आपको ये वाला पॉइंट चुनना है, ये नहीं चल चुनना है, ठीक है, ये वाला पॉइंट चुनना है, ऐसे चुनना है, ठीक है ना, सिग्निफिकेंट होना चाहिए, बीच के पॉइंट नहीं चुनने हैं, लोएस्ट पॉइंट चुनने हैं। तो आगे चलते हैं, आगे जो है आपको चार्ट दिख रहे होंगे, यूएस डॉलर का दिख रहा होगा, यहाँ पे चार्ट है ये, ठीक है, चार घंटे में दो सौ बीस का मतलब फोर आवर का चार्ट है ये। मैंने पहले बताया कि आपको लेने कौन से पैटर्न कौन से आवर्स में है, तो मैं आर बता देता हूँ आपको। ये जो है वन आवर से लेकर अबव वन आवर के कोई से भी चार्ट आप इसमें ले सकते हो, अबव वन आवर, ठीक है ना, वन आवर के ऊपर के कोई भी चार्ट आप यूज़ कर सकते हो इसमें। छोटे में करोगे तो मुश्किल हो जाएगा आपको भी थोड़ा सा, क्योंकि आप ट्रेड बना तो लोगे पर आप बहुत मान लो कि पंद्रह मिनट में लगाओगे, पंद्रह मिनट में तो दिन ही जितनी देर में बनाओगे उतनी में तो जो दिन ही ख़त्म हो जाएगा, फिर अगले दिन में देखोगे तो फिर पैटर्न मान लो गैप या गैप डाउन खुल गया तो और मुश्किल में आ जाएगा, फिर वो मुश्किल हो जाएगा।
इसमें ये होगा कि आप इसमें बनाओगे तो आप, आपको समय मिलेगा एक बनाने का, क्योंकि ये जो होते हैं दिन में तो होते हैं, पर ये कंसीडर करते हैं लॉन्ग सम, लॉन्ग टाइम तक, ठीक है। जो मैंने शुरू में आपको लाइन बोली थी कि आपको चार्ट में जो अलग पॉइंट दिख सकते हैं वो पॉइंट कौन से होते हैं, वो इन्हीं के पॉइंट होते हैं। जब भी आप जो भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म यूज़ करते हो, आप वहाँ जाओगे तो आपको AB=CD करके जो भी पैटर्न मिल जाएगा, मिलेगा। आप वहाँ जाके देखोगे तो आपको ये पॉइंट अपने आप सबसे देते हैं। तो आप दो काम कर सकते हो, या तो फेविना को लगा लो और अपने हिसाब से उसको फिर पॉइंट बना लो कि ये यहाँ पे छुआ, फेविना को मैं यहाँ छुआ, अच्छा ये एक्स लिया मैंने रैंडम, ये ए कहाँ तक गया 88 पॉइंट जैसे मैंने बोला, ठीक है, मैक्सिमम पॉइंट तक गया 88 तक, उसको लिया, यहाँ पे लिया। उसका जब बी लिया उसके लिए जो पॉइंट है 38 और 50, वो, वो की रख लिया मैंने कि यहाँ यहाँ पे ये बिल्कुल मेरा ये पॉइंट हो गया, ठीक है। जब मैंने बी बनाया, सी बनाया, तो मैंने देखा कि अच्छा अब सी इतना बन रहा है तो 88 पॉइंट पे मेरा, ठीक है, सी सी बन रहा है मेरा एटी एट, एटी एट पे मेरा जो सी की जो मैक्सिमम वीक है वो 88 को छू रही है, ठीक है। उसका जब मैंने आपने सी डी के लिए बनाया तो आपने एक्स का और इसका एक्सटेंशन पॉइंट देख लिया कि हाँ जो एक्सटेंशन था उसका नॉर्मल आ गया है, क्योंकि एक्स और ए का 88 पॉइंट होना चाहिए और ए और बी का 161, ठीक है। पर अब यहाँ पे पॉइंट क्या दिख रहे हैं अलग, तो आप क्या कर सकते हो, आप चाहो तो इसके स्क्रीनशॉट ले, ले लो और as it is, as it is यही पॉइंट लगा दो, कुछ खराबी नहीं होगी। एज it is यही पॉइंट लगा दोगे तो कुछ भी नहीं होगा, सेम चल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे लिखा भी है। तो start point X was at this, ठीक है, उसने कहाँ से लिया स्टार्ट पॉइंट, एकदम लोअर पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है ये रहा, ठीक है ना, point nine eight four zero from where the move has started, यहाँ से मूव स्टार्ट हुआ। The price action start to counter the trade from zero nine nine eight four, कहाँ तक गया वो zero point zero nine nine eight four A, जो रैंडम लाइन है एक। Let's consider the this as a point A, क्या करेंगे कंसीडर ए करेंगे। आपने क्या करना है, या तो फेविना को लगाओगे, पहले मैंने वैल्यू दी एक्स और ये तो क्या है एक रैंडम है। उसका क्या बोलता है, and X is nothing but a random bullish move in the market, जैसे कि मैंने पहले बताया हुआ बुलिश मूव है क्या, random. Now we located our first swing high. अब क्या करेंगे हम, पहला स्विंग हाई लगाएंगे अपना।
ये जो पहले ही बन चुका होगा, इतना फ्रेम पहले ही बन चुका होगा, आपको ये फ्रेम बनाना नहीं है, आपको बस ये फ्रेम पहले से ही बस दिख रहा होगा मार्केट में, आपको पॉइंट लगाना शुरू करना है उस फ्रेम पे बस। उसके बाद जो ये फ्रेम है, ये फ्रेम आपको प्रॉफिट देगा या स्टॉप लॉस और टारगेट बताएगा, एंट्री बताएगा। So next step is count the market wave movement. अब मार्केट की मूवमेंट तैयार करनी है। The A B move retrace at 38 point of the X A move. A B move क्या है, कहाँ से रिट्रेस कर गई उसके 38.2 से ही रिट्रेस कर गई वो, ठीक है। And the B C move goes up again the retrace at 88.6 of A B. A B के 88.6 है वो, ज़्यादा है वो। Furthermore the market print the last move of the pattern. अब मार्केट अपना आखिरी मूव देखा वो क्या है, C D, which is at 88.6 level of X A move. So we can have got, got all the four touch pattern for the bullish bat pattern in the price chart. तो हमें क्या मिल जाएंगे, सारे के सारे पैटर्न हमें मिल जाएंगे। While make back testing we found the market blasting at the north whenever the CD move finish at, ठीक है, कहाँ पे CD move जहाँ पे ख़त्म किया, ठीक है, 88.6 पे। This is the reason why we took the buy entry as soon as the price x complete the CD, ठीक है। It was an excellent risk reward ratio trade. उसके बाद आपने क्या देखा यहाँ पे, जैसे you can see that कि मार्केट जैसे ही मूव कंप्लीट किया उसने अपना CD, आपने, आपको पता लग गया ये जो है बेस बन गया है, ये सपोर्ट हो गया है, ठीक है। एक्स के नीचे कुछ पॉइंट नीचे स्टॉप लॉस लिया गया, ये फाइनल स्टॉप लॉस है। मैं कहूँगा ये जो है एक्स का पॉइंट था और ये एस एल लिया गया, कुछ लीवे किया जाता है ताकि एंट्री एंड मतलब अगर मार्केट गिरता है तो हमें प्रॉफिट हो पाए, ठीक है। ऐसा नहीं कि लिया और मार्केट नहीं चलने लगा हमने छोड़ दिया, हमने कहा छोड़ो छोड़ो नहीं, मतलब जितना एक्स हमने वही लिया, एस एल और निकल गए। कुछ लीवे पॉइंट रखा जाता है, ठीक है, लीवे पॉइंट रखा और कुछ लीवे पॉइंट रखा ताकि अगर मार्केट फॉल होता है तो इन केस बच सके, स्टॉप लॉस हिट ना हो, ठीक है। उसके बाद मार्केट ने फिर अप ट्रेंड के लिए, पर इसने क्या किया, मार्केट ने जैसे ही एंट्री ली, मार्केट एंट्री ली गई और मार्केट अप ट्रेंड में चलता चला गया। टारगेट क्या है, टारगेट जो है बीसी का हाईएस्ट पॉइंट है।
बीसी का हाईएस्ट पॉइंट क्या है? बीसी का हाईएस्ट पॉइंट है टारगेट, ठीक है। आपको भी वही पॉइंट रखना है, टारगेट का हाईएस्ट पॉइंट कौन सा रखना है, बीसी का ही आपको हाईएस्ट पॉइंट रखना है टारगेट। और आगे क्या है फिर, टारगेट कंप्लीट होने के बाद आपको एंट्री वही जब वैसे ही आपने बस आपको यहीं तक आपको एक अपना रखना है, आपको अपने साथ में ट्रेडिंग स्टॉप लॉस जो है ट्रेल करना है, स्टॉप लॉस जो है ट्रेल करना ही करना है, ये नहीं धीरे धीरे ट्रेल भी किया, यहाँ पे लिया है, ठीक है, फिर यहाँ लिया है और फिर एक बार यहाँ लिया है और फिर फाइनल आपने एग्जिट कर ली। मतलब आप या तो क्या करोगे वही पच्चीस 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 और पच्चीस। ट्रेडिंग का रूल होता है ट्वेंटी फाइव परसेंट एक बारी में निकाल लो मार्केट का रेशियो, फिर ट्वेंटी फाइव एक बारी में निकाल लो, फिर ट्वेंटी फाइव एक टारगेट पे निकाल लो, twenty five rest of the twenty five you can leave and the last target whatever you want. Like if you want first target is your ten, next target is your twelve point five, then you should leave at least first to target, first you should leave twenty five percent, ठीक है, शेयर्स और whatever you, if you are derivative you can leave twenty five, then twenty five, then twenty five, then twenty five. ये होता है बड़े टार, जो बड़े जो ट्रेडर्स होते हैं वो ऐसे ही काम करते हैं, वो चार उसमें रखते हैं और जब उन्हें लगता है कि मार्केट ज़्यादा उसमें नहीं जाएगा तो वो तीन में भी करते थे। तीन में कैसे, थर्टी थ्री, थर्टी थ्री और थर्टी थ्री, ये तीन फॉर्मूले चलते हैं उनके, जो तरीका होता है उनको मार्केट से एग्जिट करने का। पहले दस शेयर का, मतलब मैं कहूँ कि आपको दस शेयर थे तो दस शेयर का ढाई निकाल दिए, फिर ढाई निकाल दिए, फिर ढाई निकाल दिए और फिर ऐसे करके सारे निकाल दिए। ये प्रॉफिट लेने का तरीका होता है उनका। अब आगे चलते हैं, बेरिश मूवी जान लेते हैं कि बेरिश में क्या है। वैसे वैसा ही वैसा ही है, कुछ ज़्यादा चेंज नहीं है यहाँ पे, ठीक है। जैसे जो ये था ना बिल्कुल सेम ये है, इसमें कुछ भी अंतर नहीं है, बस थोड़ा सा आपको ये होगा, थोड़ा चार्ट जो है थोड़ा सा अलग दिख रहा है, न्यूजीलैंड का लगा रखा है, ठीक है, और दिन का लगा रखा है। जैसे मैंने बोला कि आपको वन आवर के अबव का चार्ट तो लेना ही लेना है, तो वहाँ चार घंटे का था, यहाँ दिन का लगाया है मैंने। तो देख लेते हैं इसका थोड़ा सा, इसका भी ओवरव्यू ले लेते हैं ताकि आपको थोड़ा सा समझ आ जाए। इसमें वही पॉइंट है सारे, जो यहाँ पॉइंट थे, ठीक है, जो यहाँ पॉइंट है वो पॉइंट सारे यहाँ पे लिए गए हैं। बस ये क्या है, यहाँ पे ये जो पॉइंट थे ना, ये जो पॉइंट थे वहाँ जो थोड़े से, मैं कहूँ ये जो पॉइंट है सारे, ये वाले पॉइंट वहाँ जो है आपको थोड़े से अलग दिख रहे होंगे ये। पर अगर आप फेविना को यूज़ कर रहे हो इसमें तो आपको वो पॉइंट नहीं बदलने हैं, आपको यूज़ करने हैं जो पॉइंट मैंने यहाँ बताए थे वो ही पॉइंट यूज़ करने हैं फेविनाको में, और कोई पॉइंट यूज़ नहीं करने हैं इसमें भी। इसमें भी कुछ अलग नहीं है, बस वही अगर जैसे ही उसको पता लगा मार्केट का रिस्ट्रिक्शन फाउंड हुआ, When you found the restriction market, there is a restriction, then you should make entry and take a stop loss. Where is find out the where is the stop loss and find out where is a your target. धीरे धीरे टारगेट इसमें आपको थोड़ा दिख रहा होगा, ये जो हाँ जैसे मैंने यहाँ बताया ना आपको कि यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना है आपको धीरे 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 धीरे, यहाँ पे अच्छा चलेगा वो, ठीक है। आपने जैसे देखा मार्केट डाउनवर्ड आया, मानो आपने सोचा कि आपको एक टारगेट लेना, आपने इस वाली जैसी ये कैंडल नीचे आई, ये कैंडल जैसी नीचे आई, आपने यहीं पर ही ट्वेंटी फाइव अपने परसेंट जो है, जो भी आपके स्टॉक थे, शेयर थे, उसको एग्जिट करा और आपने क्या करा, अपना ट्वेंटी फाइव छोड़ दिए, बाकी सेवेंटी फाइव छोड़ दिए। अब यहाँ दो चीज़ होंगी, या तो आप अपना स्टॉप लॉस लगाओगे, ठीक है, कि इसकी यहीं के स्टॉप लॉस लगाया, बाकी सेवेंटी फाइव भी यहीं निकल जाए। नहीं, आपने मान लो यहीं पे स्टॉप लॉस लगा रखा है, यहीं स्टॉप लॉस लगा रखा है, ठीक है, यहीं का स्टॉप लॉस लगा रखा है, तो आप बैठोगे, ठीक है, आप बैठोगे, नहीं नहीं मैं तो बैठूंगा कि स्टॉप लॉस मैंने लगा रखा है अपना बड़ा, क्योंकि टाइम फ्रेम बड़ा है तो मैं स्टॉप लॉस भी लगा के चलूँगा यहाँ तक का अपना, कोई बात नहीं। अगर आपने स्टॉप लॉस यहाँ लगा रखा है तो आपने यहीं पे सारे जिसके निकालने के बाद सारे यहीं पे निकल जाएंगे, या तो फिर नहीं तो आपको ये वेट करना पड़ेगा इतना एरिया, कितना एरिया, ये जो एरिया है आपको इतना समय आपको वेट करना पड़ेगा। मतलब ये मोटा मोटा मैं समय कहूँ तो समय लग जाएगा आपको, ठीक है, महीने भर का समय लग गया इसमें आपको, तब जाके आपको प्रॉफिट अचीव हुआ, अपना टारगेट अचीव हुए, जो क्या था, ए था। यहाँ आपको ये समझ जाता, आपको ये समझना है, ठीक है। ये तो कुछ नहीं है, ये तो आपने समझ ही लिया ना, ये आपने समझ लिया ना सारे पॉइंट, ये वाले पॉइंट, ठीक है, ये सारे पॉइंट समझ ही लिए ना आपने, तो आप ये तो लगा ही लोगे। पर आप ये है कि प्रॉफिट बुक कब करना है ना आपको, ये इंपॉर्टेंट है इसमें, क्योंकि ऐसा तो नहीं कि मार्केट यही जो एक्चुअल में यही दिखाएगी, मार्केट आपको एक्चुअल में यही दिखाएगी, वो तो दिखाई, ये तो दिखाएगी नहीं मार्केट आपको एक्चुअल में ऐसा कि एक बार नहीं चढ़ गई मार्केट, ये तो दिखाएगी नहीं। मार्केट तो ये भी दिखा सकती है आपको कि ये हो गया साइड, मतलब एक बार एक बार गिरा मार्केट, एक बार डाउनवर्ड आया और एक बार डाउनवर्ड आया, उसके बाद मार्केट एकदम उसी रेंज में खेल गया, आपको होल्ड कर गया, रेंज बना दी। इसे रेंज बोलते हैं। रेंज में प्रॉफिट बुक करना कैसे होता है वो इंपॉर्टेंट होता है। तो मेरे हिसाब से आपकी दो ही चीज़ कर सकते हो, या तो आप में होल्डिंग की है स्ट्रेंथ की, हाँ मैं होल्डिंग करता हूँ, I can hold as long as until my stop loss hit, ठीक है। और नहीं तो आप में अगर मान लो इतना नहीं है तो आपने यहाँ पे जैसे इसी कैंडल आपने निकाला और इसी कैंडल पे आपने इसी ऊपर गया, आपने यहीं पर स्टॉप लॉस गया सेवेंटी फाइव परसेंट टोटल आपने यहीं पर ही एग्जिट करने के लिए कि मैं यहीं से ही एग्जिट कर दूंगा अगर मेरे सेवेंटी फाइव ये मेरा स्टॉप लॉस हो गया है। ये एस एल आपका फिर नहीं रहा, आपका एस एल क्या हो गया, ये हो गया, आपने ट्रेल किया, उसे बोलते हैं ट्रेल करना। एस एल आपने ट्रेल किया और आपने ये स्टॉप लॉस लगा लिया, ठीक है। जो तरीका होता है एस एल लेने का, तो आपने ये एस एल लगा लिया।
इसके बाद आपने फिर अपनी पोजीशन काट ली और ख़त्म। फिर आपको ये जो है इतना एरिया ये सब देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इतना सब देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इग्नोर कर सकते हो। और आप एक और चीज़ कर सकते हो, आप दोबारे भी एंट्री ले सकते हो, क्योंकि आपने तो पहले से मैं लगा ही रखा है ना यहाँ पे तो बैट का, तो आपको पता लगा कि मार्केट आपने यहाँ पे दोबारा एंट्री ले ली, यहाँ नहीं एंट्री ली कोई बात नहीं, नहीं नहीं मार्केट चला जाएगा, नहीं ली। फिर आपने दोबारा देखा कि हाँ ये सपोर्ट बनी चुका अच्छा, रिस्ट्रिक्शन बनी चुका अच्छा, तो आपने क्या किया, यहाँ पे तीसरी बारी में दोबारा एंट्री ले ली और उसके बाद आपने अच्छा डाउनफॉल जो आपको एक्चुअल प्रॉफिट बुक होना था वो बुक हो गया, ठीक है। I hope आपको ये समझ आया होगा बैट, ठीक है। ऐसे ही अब मैं तीसरा भी लेके आऊँगा, पार्ट थ्री भी लेके आऊँगा, धीरे धीरे लेंगे ताकि एकदम से बता देना मुश्किल होता है, समझ पाना मुश्किल होता है। आपको इस वीडियो को भी कम से कम दस बारी तो मैं कहूँगा कम से कम तो देखनी पड़ जाएगी, तभी आपको समझ आएगा। दस बारी नहीं तो एटलीस्ट पाँच बारी तो देखनी पड़ेगी वीडियो आपको काट रोक रोक के कि आपको समझ आए फिबोनाची लेवल, क्योंकि जब आप लगा रहे होगे तो कुछ ना कुछ तो आपका सोर्स होना चाहिए, आप जहाँ देख के लगा पाओगे, तो आपके पास यही सोर्स है। तो मैं क्या करूँगा, आप एक इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो इस वाली का, ठीक है, और मेन है इसका स्क्रीनशॉट, इन दोनों का स्क्रीनशॉट ले लो आप, तो आपका काम जो है आपको ध्यान से आराम से कर पाओगे। इसका भी ले सकते हो स्क्रीनशॉट, मतलब मेरे लिए तो अब मेन तो ये है ही इसका, एक तो ये स्क्रीनशॉट है ही आपका, ये स्क्रीनशॉट हो गया आपका, उसके बाद एक ये स्क्रीनशॉट हो गया, लेना चाहो तो सेकेंडरी है ये, ये, ये और ये सेकेंडरी है, पर ये प्राइमरी, इन दोनों को तो आपको लेना ही पड़ेगा, नेसेसरी भी है, ये आपको लेने पड़ेंगे दोनों। ये स्क्रीनशॉट ले लोगे तो आप इजीली ट्रेड कर पाओगे, ठीक है। तो इसको यहीं विराम देते हैं, वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं करते हैं। तो ऐसे और भी पैटर्न के लिए और स्टॉक की जानकारी के लिए, ब्रेकआउट स्टॉक की जानकारी के लिए और Nifty फिफ्टी के एनालाइज के लिए चैनल बने रहें। धन्यवाद।